दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? शायद आप अच्छे ही होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। आज हमने क्लास सेवेंथ का ज्योग्राफी का second chapter inside our earth, हमारी पृथ्वी के अंदर चैप्टर को लिया है। दोस्तों, मैं केवल सेवेंथ क्लास के बच्चों को ध्यान में रखकर ये वीडियो नहीं बना रहा। जो भी चीज़ें मैं डिस्कशन करता हूँ वो एग्जाम्स में, जैसे DSSB, जैसे CTET, जैसे स्टेट टेट या अदर कंपटीशन में यहाँ से इस चैप्टर से आने वाले जितने क्वेश्चन हैं उसको हम साथ-साथ मिलकर डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, आपसे निवेदन यह है कि केवल वीडियो आप अपने तक ना रखें, दूसरे दोस्तों को भी वीडियो पढ़ने के लिए, सुनने के लिए प्रेरित करें, मोटिवेट करें और उन बच्चों तक भी, उन दोस्तों तक भी, उन भाई बहनों तक भी वीडियो भेजने की कोशिश करें। तो दोस्तों, और कमेंट में भी जाकर के ज़रूर कमेंट करें कि वीडियो आपको कैसी लगी और इसमें क्या इम्प्रूवमेंट हो सकता है उसे भी जाकर ज़रूर करें। चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम लोग इनसाइड आवर अर्थ, हमारी पृथ्वी के अंदर। इनसाइड मतलब होता है हमारे चारों तरफ। तो हमारी पृथ्वी के अंदर जो है, हमारी पृथ्वी के चारों तरफ क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे बनी है हमारी पृथ्वी, पृथ्वी बनने में किन-किन चीज़ों का योगदान है, वो सारी चीज़ें हम एक-एक करके समझेंगे और देखते भी चलेंगे। अ, चलते हैं, देखते हैं। The earth, the earth our homeland is a dynamic planet. It is constantly undergoing changes inside and outside. Have you ever wondered what lies in the interior of the earth? What is earth made up of? कह रहा है the earth our homeland is a dynamic planet. हमारा जो पृथ्वी है वो एक गतिशील प्लैनेट है, ग्रह है, गतिशील है, यानी हमारी पृथ्वी क्या होता है, घूमता रहता है। It is constantly undergoing changes inside and outside. हमारी पृथ्वी के अंदर और बाहर जो धरती है, जैसे ये अर्थ है तो एक तो इसके अंदर और एक इसके बाहर, दोनों साइड क्या हो रहा है, निरंतर चेंजेज हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, बदल रहा है। Have you ever wondered what lies in interior of the earth? कह रहा है क्या आपने कभी सोचा है, क्या आपने कभी लॉजिक किया है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में, पृथ्वी के इंटीरियर पार्ट में, जो अंदर वाला पार्ट है, धरती के अंदर जो चीजें हैं, उसके में क्या है, धरती के अंदर में, धरती के आंतरिक भाग में, इंटीरियर पार्ट्स में क्या है, धरती कैसे बनी है। कह रहा है what is the earth made up of, जो पृथ्वी है वो किन पदार्थों से बनी है, किन चीजों से बनी है, थोड़ा इसको देखते हैं। Interior Of The Earth, दोस्तों धरती के अंदर यानी धरती जो है, मिट्टी जो है, पूरी अर्थ जो है वो किन किन चीजों से मिलकर के बनी हुई है, किन किन मेटल से मिलकर के बनी हुई है, उसको हम लोग थोड़ा देखते हैं। Just like an onion the earth is made up of several several just several concentric layers with one inside another. कह रहा है जो धरती है, पृथ्वी है, वो एक प्याज की तरह है। जैसे हमारा प्याज आपने देखा होगा, बड़ा सा प्याज, ओनियन आपने देखा होगा, तो जैसे ओनियन का शेप है, परत दर परत, एक परत को जहाँ छोड़ने के बाद फिर दूसरी परत, दूसरे परत को फिर छोड़ने के बाद तीसरी परत, अंतिम में छोटा सा जो उसका इंटीरियर पार्ट होता है, ऐसे ही सेम जो है धरती कई लेयर में, कई परतों में बटी हुई है। कह रहा है आ, एक प्याज की तरह है पृथ्वी भी, और एक के ऊपर एक लेयर से, इनसाइड लेयर से बनी हुई है। The upper most layer over the earth surface is called the crust. धरती का जो ऊपरी परत है, धरती का जो ऊपरी परत है उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं। अभी क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है कि धरती के जो पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है उसे परपटी कहते हैं, उसे क्रस्ट कहते हैं। क्रस्ट का मतलब होता है परपटी। तो परपटी का मतलब क्या हो गया कि जहां पे हम लोग खेती करते हैं, जहां पे हम लोग घर बनाते हैं, जहां पे कोई व्यक्ति क्या करता है, चलता है, जहां पे हम लोग सड़क बनाते हैं, वो जो धरती का ऊपरी लेयर है जहां पे किस कोई व्यक्ति हर तरह की एक्टिविटी करता है, उसे क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं, उसे परपटी कहते हैं। It is the thinnest of all the layers. जितने भी लेयर है धरती का उसमें सबसे पतली परत, सबसे पतली परत जो है यही होती है और उसे क्रस्ट कहते हैं, उसे परपटी कहते हैं। कह रहे it is about 35 kilometre, या जो पृथ्वी की ऊपरी परत है वो 35 किलोमीटर की जो धरती की लेयर है वो 35 किलोमीटर ऊपरी परत कहलाती है। और on the continental masses and only 5 kilometre on the ocean floor. अब कई बार दिमाग में उठता है कि समुद्र में अगर जाते हैं तो समुद्र की ऊपरी परत क्या कहलाएगी, और समुद्र में ऊपरी लेयर जो है वो समुद्र की ऊपरी लेयर भी क्रस्ट ही कहलाएगा। लेकिन धरती में, धरती के अंदर जहां पे हम लोग रहते हैं वहां से 35 किलोमीटर धरती के अंदर जो है वो क्रस्ट ही कहलाता है, वो परपटी ही कहलाता है। सेम कंडीशन समुद्र में है, समुद्र में लेकिन 5 किलोमीटर समुद्र का जो ऊपरी लेयर है वहां से जहां मिट्टी दिखाई पड़ती है, ऊपरी लेयर का मतलब पानी वाला लेयर नहीं, समुद्र का जहां से मिट्टी स्टार्ट होती है समुद्र में, वहां से 5 किलोमीटर जब नीचे जाएंगे तो समुद्र का वह ऊपरी लेयर कहलाएगा, वो परपटी कहलाएगा।
आगे देखते हैं हम लोग। The main mineral constituents of the continental mass are silica and alumina. कह रहा है कि जो धरती की ऊपरी परत है, महाद्वीपीय परत है, वह सिलिका और एल्यूमिना जैसे खनिजों से बनी है। सिलिका और एल्यूमिना जैसे खनिजों से धरती का ऊपरी लेयर बना है, इसीलिए it is thus called CL यानी सिलिका एंड एल्यूमिना, सीएल परत भी कहते हैं। इसीलिए धरती की ऊपरी परत को सीएल परत कहते हैं। सीएल परत का मतलब हो गया सिलिका और एल्यूमिना। अब ये क्वेश्चन कई बार CTET में और कई सारे स्टेट पीसीएस के, इस कई सारे सीजीएल के एग्जाम कई बार पूछा गया है कि धरती की ऊपरी परत किन दो मेटल से बनी हुई होती है, तो सिलिका और एल्यूमिनियम से सीएल परत से बनी हुई होती है। The the oceanic crust mainly consist of silica and magnesium. कह रहा है कि इसलिए इसे सीएल तथा सिलिका कहा जाता है। अब द ओशन क्रस्ट जो समुद्र की सतह है, जो महासागर की परपटी है, महासागर जहां से मिट्टी स्टार्ट होता है, वो जो परत बनी हुई है वो सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी हुई है। वो समुद्र की ओसेनिक जो प्लेट्स है, ओसेनिक जो लेयर है, ऊपरी क्रस्ट है, वो किस किस चीज की बनी होती है? सिलिका एंड मैग्नीशियम की बनी होती है। It is therefore called सीमा, यानी सीमा का मतलब है सिलिका और मैग्नीशियम। तो समुद्र की जो लेयर है वो सिलिका और मैग्नीशियम यानी सीमा परत से बनी होती है। और जो महाद्वीपीय परत है जहाँ पे हम लोग रहते हैं, खेती करते हैं, वो जो लेयर बनी हुई है वो कौन सी परत से बनी हुई है? सीएल परत से, सिलिका और एल्यूमिनियम परत से। ये याद रखेंगे, क्वेश्चन कितना ही बार पूछा गया है। Just beneath, just beneath the crust is the mantle which extends up to depth of 2900 kilometre below the crust. कह रहा है कि परपट्टी के ठीक नीचे, क्रस्ट के ठीक नीचे मेंटल होता है और जो, जो 2900 किलोमीटर की गहराई तक फैला होता है, यानी 35 किलोमीटर के नीचे जो भी एरिया है उसको मेंटल कहते हैं। और जो मेंटल होता है वो 2900 किलोमीटर की गहराई तक, डेप्थ तक, धरती के नीचे तक फैला हुआ होता है। इसकी सबसे आंतरिक परत क्रोड कहलाता है और जो सबसे धरती का सबसे निचला वाला हिस्सा है वो क्या कहलाता है? क्रोड कहलाता है। क्रोड, ये याद रखेंगे कि धरती के सबसे ऊपरी लेयर को हम लोग क्या कहते हैं? क्रोड कहते हैं। थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ये समझने में और थोड़ा आसानी होगा। ये देखिए, ये देखिए सबसे ओशन, ये समुद्र है, ये कॉन्टिनेंट है, ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है और ये ओशनिक क्रस्ट है। ये देखिए, तो आप थोड़ा सा यहाँ से भी देख करके समझ पा रहे होंगे।
कि ये जो है महाद्वीपीय परपट्टी है, पहाड़ महाद्वीपीय जहाँ पे हम लोग रहते हैं, खेती करते हैं, ये महाद्वीपीय परपट्टी है। और उसके बाद, अ, ये भी महाद्वीप ही है, ये भी महाद्वीप है। और ये जो है महासागर है, ओसेनिक क्रस्ट है, धरती ओ, जो समुद्र का ऊपरी वाला लेयर है। और ये भी जो है महासागरी परपट्टी है, ये महासागर है और ये महासागर की परपट्टी है। थोड़ा सा ये देखेंगे, ध्यान रखेंगे। ये हमारा कॉन्टिनेंट है और ये कॉन्टिनेंट का परपट्टी है, क्रस्ट है, तो थोड़ा सा इसे ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा यहाँ देख लेते हैं। The deepest mine in the world is in the South Africa. It is the about 4 kilometre deep. In the search for oil engineers have dug a hole about 6 kilometre deep. विश्व की सबसे गहरी खान साउथ अफ्रीका में स्थित है और इसकी गहराई लगभग 4 किलोमीटर है। ये कैसे पता चला कि एक बार इंजीनियर जो है तेल की खोज में चार किलोमीटर सॉरी छह किलोमीटर गहराई तक खोद चुके थे, तो लोगों को पता चला कि विश्व की सबसे जो गहरी खान है वो साउथ अफ्रीका में स्थित है। आगे देखते हैं। To reach to the centre of the earth which is not possible, you will have to dig a hole 6000 kilometre deep the ocean floor. कह रहे पृथ्वी के केंद्र तक, सबसे अंदर तक पहुंचने के लिए जो असंभव है, बिल्कुल संभव ही नहीं है, क्योंकि इतना किलोमीटर खुदाई करेगा कौन। तो आपको समुद्र की सतह पर 6000 किलोमीटर गहराई तक खोदना होगा। हम मिट्टी खोदेंगे, धरती के नीचे जाएंगे, तब हम, तब हम सेंटर तक पहुंच पाएंगे, जो पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। अब यहाँ पे देखते हैं, the inner most layer is the core with a radius of about 3500 kilometre. कह रहा है पृथ्वी की जो त्रिज्या है, इनर मोस्ट लेयर है, वो 3500 किलोमीटर है। It is mainly made up of nickel and iron and is called nife. जो यह मुख्यतः जो है त्रिज्या जो है यह निकेल और लोहे की बनी होती। क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है, खास करके सेवन्थ क्लास में तो पूछा ही गया है, कई कितने सारे कंपटीशन में यह एग्जाम में पूछा गया है कि जो धरती की त्रिज्या है वो किस परत की बनी होती है, धरती की त्रिज्या कितने किलोमीटर गहराई है। ये टेट में कई बार एस, अ, ए, जो सेंट्रल टेट है, CTET में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये जो त्रिज्या है यह निकेल और लोहे की बनी हुई होती है, इसीलिए इसे नीफे परत कहते हैं, नीफे परत भी कहते हैं। The central core has very high temperature and pressure. जो केंद्रीय क्रोड होता है का तापमान जो है वो बहुत ही ऊंचा होता है, बहुत हाई टेम्परेचर का बना हुआ होता है।
The crust forms only 1% of volume of the earth. 84% consist of the mantle and 15% makes the core. यहाँ पे कह रहा है कि पृथ्वी के आयतन का केवल 0.5% यानी 1% जो है वो हिस्सा ही परपटी है। पूरी पृथ्वी का एक, एक परसेंट जो हिस्सा है वो केवल परपटी है। उसके बाद 80% जो अर्थ बना हुआ है वो मेंटल से बना हुआ है और 15% जो हिस्सा है वो कोर से बना हुआ है, त्रिज्या कोर से बना हुआ है। और पृथ्वी की जो त्रिज्या है, the radius of the earth is 6371 kilometre. तो पृथ्वी की जो रेडियस है वो 6371 किलोमीटर है। तो ये इसे याद रखेंगे क्योंकि कई बार एग्जाम में यहाँ से डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन जो है आ, क्या आप जानते हैं से आ जाता है, तो ये इसे इजी होता है यहाँ याद रखना, तो थोड़ा सा इसे भी आप लोग दोस्तों याद रखेंगे। आगे हम देख रहे हैं कि रॉक्स एंड मिनरल्स जो है शैल एवं खनिज, शैल एवं खनिज को देखते हैं, इसके बारे में समझने की कोशिश करते हैं। The earth's crust is made up of various type of rocks. पृथ्वी की जो परपटी है, पृथ्वी का जो क्रस्ट है वो कई प्रकार के शैलों से बना हुआ होता है, कई प्रकार के रॉक से बना हुआ होता है। Any natural mass of mineral matter that makes up the earth's crust is called a rock. कह रहा है पृथ्वी के जो परपटी बनाने वाले खनिज, किसी भी प्राकृतिक पिंड को, पृथ्वी का जो परपटी बनता है वह कोई भी शैल है, कोई भी पिंड है, उसे हम लोग रॉक कहते हैं, उसे हम लोग चट्टान कहते हैं, उसे हम लोग शैल कहते हैं। Rocks can be of a different colour, size and texture. जो शैल होता है वो अलग-अलग रंग का, अलग-अलग साइज का और अलग-अलग टेक्सचर का, अलग-अलग चीज़ों से मिलकर के बना हुआ होता है। देखेंगे अभी हम लोग। There are three major types of rocks. जो रॉक्स होता है वो तीन प्रकार का, जो सेल होता है वो तीन प्रकार की मेनली बनी हुई होती है। Igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks. Igneous rocks आग्नेय सेल, सेडिमेंट्री रॉक्स का मतलब है अवसादी सेल, और मेटामॉर्फिक रॉक्स का मतलब है कायांतरित चट्टान। यानी ये तीन प्रकार का जो मेन मेजर है वो तीन प्रकार का चट्टान होता है। हाँ, तो कह रहा है कि जो जित थ्री टाइप्स ऑफ चट्टान होता है, तीन प्रकार का चट्टान होता है, igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks. When the molten magma cools it becomes solid. Rocks thus formed are called igneous rocks. कह रहा है कि जो लिक्विड मैग्मा ठंडा होकर, जो लिक्विड होता है पानी के साथ यानी गर्म चीज़ों के साथ जब वो <clears throat> घुला होता है और उसके बाद जब वह ठोस हो जाता है तो इस प्रकार के बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं, जो इग्नियस रॉक्स कहते हैं। They are also called primary rocks. आग्नेय आग्नेय शैल को प्राइमरी चट्टान भी कहते हैं, प्राइमरी प्राथमिक शैल भी कहते हैं। There are two types of igneous rocks, intrusive intrusive rocks and extrusive rocks. कह रहा है जो आग्नेय शैल होता है वो वो भी दो प्रकार का होता है, अंतर्भेदी शैल और बहिर्भेदी शैल, intrusive rocks and extrusive rocks. आगे कह रहा है, देखते हैं हम लोग, can you imagine lava coming out from the volcanoes? Lava is actually fire fiery red molten magma coming out from the interior of the earth on its surface. आपने ज्वालामुखी कभी देखा होगा या कल्पना किया होगा या कहीं ना कहीं बुक में फिगर देखा होगा या कई बार जो है न्यूज़ वगैरह में भी आता है <clears throat> तो वहाँ से भी देखा होगा। ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं आप। वास्तव में जो ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है, जो रेड कलर का जो आग की तरह द्रवित मैग्मा निकलता है, वास्तव में आग की तरह जो लाल कलर का, रेड कलर का गर्म पदार्थ होता है जो धरती के अंदर से धरती के अंदर से धरती के निचली परत से ऊपर की ओर निकलता है, उसे मैग्मा कहते हैं, उसे लावा कहते हैं। कह रहा है when this molten lava comes on the earth surface it is rapidly cools down and becomes solid. जैसे ही धरती के अंदर लावा धरती के नीचे से जब आता है वो बहुत गर्म होता है, लेकिन धरती के सरफेस पर आकर के जैसे ही वो गिरता है तो वो धीरे धीरे ठंडा हो जाता है। Rocks formed in such a way on the crust are called extrusive extrusive igneous rocks. कह रहा है कि तेजी से जब ठंडा होकर ठोस बन जाता है तो परपटी पर इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स कहते हैं। They have a very fine grained structure. कह रहा है ये जो है आ, ये जो है धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े बड़े दाने का रूप ले लेता है, बड़ा बड़ा दाना का रूप ले लेता है। They have a very fine grained structure, for example basalt चट्टान। बेसाल्ट जो चट्टान होता है वो इसी तरह के चट्टानों से मिल मिलकर बनता है। The Deccan plateau is made up of basalt rocks. हमारा जो इंडिया में डेक्कन प्लेट्यू है, वो जो डेक्कन प्लेट्यू है वो बेसाल्ट चट्टान से ही मिलकर के बना हुआ होता है। Sometimes the molten magma cools down deep inside the earth crust. कह रहा है ग्रेनाइट्स ऐसे ही सेल का एक उदाहरण होता है। Intrusive, the earth's crust solid rocks so formed are called intrusive rocks. Since they cool down slowly they form large grains. यहाँ वही कह रहा है धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दाने का रूप ले लेता है। ग्रेनाइट ऐसे ही सेल का एक उदाहरण है। Granite is an example of such rocks. जो ग्रेनाइट है वो इसी तरह के चट्टानों से, इसी तरह के रॉक से मिलकर के बना हुआ होता है। Grinding stones use to prepare paste powder of spices and grains are made up of granite. शायद समझ में आ रहा होगा, थोड़ा ये डिफिकल्ट चैप्टर है और यहाँ से डायरेक्ट डायरेक्ट यूपीएससी में, आईएएस में भी कई सारे क्वेश्चन डायरेक्ट रूप से आते रहे हैं। देखते हैं हम लोग। Rocks are rocks are very useful to us. जो चट्टान है वो हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होता है, यूजफुल है। The hard rocks are used for making roads, houses and buildings. जो कठोर चट्टान है, कठोर शैल है, उसका उपयोग हम लोग सड़क बनाने में, घर बनाने में और बिल्डिंग बनाने में करते हैं। Houses and buildings. Use you use stones in many games. आपने देखा होगा पत्थरों का उपयोग कई खेलों में भी करते हैं। शहर में तो नहीं, लेकिन गांव में बच्चे जो है कई सारे खेल जो है वो पत्थरों के छोटे छोटे चीज़ों से, पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों से खेलते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेवन स्टोन्स, पिट्ठू, हॉप स्कॉच, स्टापू, किटकिट एंड फाइव स्टोन्स गिटू। यानी कह रहा है कि आप पत्थरों में, पत्थरों का उपयोग भी कई खेलों में करते होंगे, गांव वगैरह में करता है। जो सेवन स्टोन्स होता है, पत्थर होता है, सात पत्थर होता है, उससे हम लोग पिट्ठू खेलते हैं। चिबड्डी जो है वो किटकिट से खेलते हैं। किटकिट गांव वगैरह में देखना होगा आपने, एक घर बना लिया जाता है और घर बना करके उस पर पैरों के, पैरों से उसे पत्थर को घर से बाहर निकालते हैं, फिर इस प्रकार वो खेल होता है। उसके बाद पांच पत्थर गिट्टी जो है, तो आप अपने वही कह रहे हैं find out some more such games by asking your grandparents, parents and neighbours etc. जब आप इन खेलों के बारे में अपने दादा दादी जी से, मम्मी पापा से और नेबरिंग लोगों से, पड़ोसियों से अगर पूछेंगे तो जो एजेड हैं वो आजकल के छोटे बच्चे तो जानते ही नहीं, वो तो गेम में बिजी रहता है, तो वो इन चीज़ों को जानते ही नहीं, समझ ही नहीं पाते हैं। जबकि पहले के लोग जो है वो आउटडोर गेम अधिक खेलते थे, अब के बच्चे इंडोर गेम अधिक खेलते हैं, घरों में ही मोबाइल में या इन सब चीज़ों में लगे रहेंगे, टीवी में। तो खैर दोनों का अपना अलग अलग फ़ायदा है, लेकिन कुल मिलाकर के आउटडोर गेम बच्चों को खेलना चाहिए।
चलिए हम देखते हैं, थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है collect pictures of some monuments and find out which are the rocks used to build them. कह रहे हैं अनेक स्मारक, स्मारक के मॉन्यूमेंट्स का मतलब होता है स्मारक, अनेक मॉन्यूमेंट्स का आप चित्र, अ, एकत्र करो, इकट्ठा करो और पता करो कि वह किन किन शैलों से, किन किन पत्थरों से बने हुए हैं। दो चित्र आपके सामने दिए गए हैं। Two pictures have been collected for you. दो चित्र जो है आपके सामने दिए गए हैं। एक दिल्ली का रेड फोर्ट है, लाल किला है, और जो लाल किला है वो के लिए ऑब्वियसली लाल दिखाई पड़ता है, इसलिए रेड सैंडस्टोन से बना हुआ है। जबकि दूसरा जो है वो ताजमहल है, आगरे का ताजमहल, और ये सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ है। तो आपने देखा कि ये दोनों जो बने हुए हैं मॉन्यूमेंट्स, दोनों जो स्मारक बने हुए हैं, वो दोनों जो इमारत बने हुए हैं वो अलग-अलग पत्थरों से, अलग-अलग चट्टानों से बने हुए हैं। आगे देखते हैं। You will be surprised to know that one type of rocks changes to another type under certain conditions in a cyclic manner. कह रहा है, कह रहा है you will be surprised to know that one type of rocks changes to another type under certain conditions in a cyclic manner. कह रहा है आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में, किन्हीं निश्चित कंडीशन में, सर्टेन कंडीशन में एक प्रकार की जो सेल होता है वो दूसरे में परिवर्तित हो जाता है। कैसे चेंज होता है देखते हैं। This process of transformation of the rocks from one to another is known the rock cycle. एक चट्टान जब दूसरे, एक सेल जब दूसरे सेल में चेंज हो जाता है, बदल जाता है, ऐसे प्रोसेस को सेल चक्र कहते हैं, रॉक साइकिल कहते हैं। You have already learned when the molten magma cools it solidifies to become igneous rocks. कह रहा है आप जानते होंगे कि जो द्रवित मैग्मा है, जो, अ, लिक्विड मैग्मा है, वो जब ठंडा होकर आग्नेय शैल बन जाता है और these igneous rocks are broken into small particles that are transported and deposited to transported and deposited to from sedimentary rocks. वही कह रहा है कि ये आग्नेय शैल क्या होता है, छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब पानी से, पानी के द्वारा, हवा के द्वारा जब बह करके एक जगह से दूसरे जगह चला जाता है तो उसे अवसादी चट्टान कहते हैं। अवसादी का चट्टान का मतलब ये होता है कि जैसे ये हमारा अवसादी चट्टान है तो पानी के द्वारा, हवा के द्वारा जब बह करके एक जगह से दूसरे जगह चला जाएगा और यहाँ पे जाकर के जब बड़ा सा क्षेत्र बन जाएगा तो इसे अवसादी चट्टान कहते हैं। अवसाद का मतलब ये होता है कि एक जगह से बह करके जब मिट्टी या कोई भी चीज़ दूसरे जगह चला जाता है तो उससे जो चट्टान बनता है, उससे जो रॉक्स बनता है, उसे अवसादी चट्टान कहते हैं।
यहाँ कह रहे हैं sedimentary rocks. When the igneous and sedimentary rocks are subjected to heat and pressure they change into metamorphic rocks. कह रहा है कि ताप एवं दाब के कारण ये आग्नेय एवं अवसादी सेल कायांतरित सेल में बदल जाता है। जब उस पर जब प्रेशर देंगे तो वो सेल जो है कायांतरित सेल मेटामॉर्फिक रॉक्स में चेंज हो जाता है। The the metamorphic rocks which are still under great heat and pressure melt down to form molten magma. अब उसको भी हम लोग जो है प्रेशर से दाब एवं ताप के कारण चेंज करके पुनः पिघला करके उसको उसे लिक्विड फॉर्म में बना बन, बना देते हैं। और यह जब द्रवित मैग्मा जब लिक्विड फॉर्म जब ठंडा हो जाता है तो फिर इग्नियस रॉक में चेंज हो जाता है। वह यहाँ वही कह रहे हैं इग्नियस रॉक्स में ये चेंज हो जा रहा है। जैसे यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग इसको देख लेते हैं, थोड़ा देखते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। हालांकि ये थोड़ा सा टफ चैप्टर माना जाता है, धरती की बनावट को इतनी आसानी से समझना थोड़ा मुश्किल है। तो देखते हैं इग्नियस, ये देखिए इग्नियस रॉक्स है, ये मेटामॉर्फिक रॉक्स है, ये सेडिमेंट्री रॉक्स है और ये ये भी सेडिमेंट्री रॉक्स है। तो किस प्रकार मैग्मा से जो है सेडिमेंट्री रॉक्स बना, फिर सेडिमेंट्री से सेडिमेंट्री रॉक्स से फिर सेडिमेंट्री रॉक्स बना, फिर इससे इग्नियस रॉक्स बना। तो एक दूसरे से आपस में क्या है, ये सब कनेक्ट है। तो दोस्तों बचा हुआ है, थोड़ा सा इसको साथ साथ हम देख ही लेते हैं कि क्या है यहाँ पे। और दोस्तों rocks are made up of different minerals. Minerals are naturally occurring substances which have certain physical properties and different chemical composition. जो रॉक्स होता है, जो सेल होता है, जो चट्टान होता है, वो अनेक खनिजों से बना हुआ होता है, मिनरल्स से बना हुआ होता है। और जो मिनरल्स होता है वो प्राकृतिक रूप में पाया जाता है धरती में। ऐसे ही जो मिनरल्स है धरती के अंदर जो आ, सीसा है, कोयला है, ये पेट्रोलियम है, मिट्टी का तेल है, सोना है, चांदी है, ये सारा क्या है, मिनरल्स है, ये खनिज है। और ये धरती के नीचे ऑटोमेटिक रूप में पाया जाता है। ऑब्वियसली कह रहा है physical properties and definite chemical composition. Minerals are very important to human human kind. जो आ, संसाधन है, जो खनिज है, वो हमारे लिए, मानव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Some are used for as fuel, for example coal, natural gas and petroleum. अगर ये सब नहीं रहेगा तो क्या मनुष्य प्रोग्रेस कर पाएगा, क्या मनुष्य जी पाएगा? आज के समय में बिल्कुल नहीं जी पाएगा। They are also used in industries. ये सारी चीज़ें बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में यूज होता है। अगर ये नहीं होगा, पेट्रोलियम नहीं होगा, कोयला नहीं होगा, नेचुरल गैस नहीं होगा, तो ना हम ना हम गाड़ी चला पाएंगे, ना हम इंडस्ट्री चला पाएंगे, ना हवाई जहाज़ उड़ा पाएंगे, ना हम किसी तरह का प्रोग्रेस कर पाएंगे।
Iron, aluminium, gold, uranium etc in the medicine, in the medicine, in the fertilizers. कह रहा है इनका उपयोग हम लोग इन सब चीज़ों का जो खनिज है उनका उपयोग हम लोग इंडस्ट्री में करते हैं, दवाई बनाने में करते हैं, उर्वरक में करते हैं, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, सोना, यूरेनियम आदि। तो इस प्रकार से ये जो है हमने देखा आज कि धरती किन की चीज़ों से बनी हुई होती है, कैसे क्या है नहीं है वो हमने देखा। तो थोड़ा सा अब हम लोग जो है इस क्वेश्चन पे भी डिस्कशन कर लेते हैं कि भाई क्या है इसमें। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, आप सभी दोस्तों से एक निवेदन है कि इस वीडियो को केवल अपने तक ना रखें, दूसरे दोस्तों तक भी पहुंचाने की कोशिश करें, क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने डिस्कशन किए वो कई सारे एग्जाम्स में आते हैं, जैसे ssc के एग्जाम्स में, एमटीएस के एग्जाम्स में, CTET और स्टेट टेट के एग्जाम्स में, DSSSB के एग्जाम्स में, हर जगह यहाँ से इस चैप्टर से कई सारे क्वेश्चन पूछा जाता रहा है। और जो सातवीं क्लास के, जो सेवेंथ क्लास के बच्चे हैं वहाँ तो पूछा ही जाता है, तो थोड़ा सभी बच्चों तक भेजने की कोशिश करें। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।